Hello friends, welcome to Meridian Overseas. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं one of the most important document के बारे में, जिसका नाम है ट्रांसलेशन। अगर आप Italy में अपना एप्लीकेशन कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है आपको पता होगा कि Italy में सर्टेन हमें डॉक्यूमेंट्स का ट्रांसलेशन कराना होता है इटालियन लैंग्वेज में। तो यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को कन्फ्यूज़न रहता है कि वो जो ट्रांसलेशन कराना है वो एग्जैक्टली किस डॉक्यूमेंट का कराना है। Most of the time student confuse रहते हैं कि क्या हमें अकेडमिक डॉक्यूमेंट्स का कराना है और अकेडमिक्स का भी कराना है, तो स्पेसिफिकली कौन से वीडियो अकेडमिक का कराना है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम वो सारे डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात करेंगे जिनका कि आपको इटालियन ट्रांसलेशन रिक्वायर्ड रहता है इन योर ओवरऑल प्रोसेस। तो फ्रेंड्स, जैसे लास्ट ईयर से इटालियन एम्बेसी ने यहाँ पर अकेडमिक डॉक्यूमेंट्स के ऊपर से जो रेस्ट्रिक्शंस था कि आपको इटालियन में ट्रांसलेट कराना है वो हटा दिया है। तो यहाँ पर अगर आपके डॉक्यूमेंट्स इंग्लिश में हैं, आपकी अगर अगर आप Masters के लिए जा रहे हैं तो आपकी Bachelors की ट्रांसक्रिप्ट और डिग्री, और अगर आप Bachelors के लिए जा रहे हैं तो आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट अगर वो इंग्लिश में है तो आपको किसी भी तरह का इटालियन ट्रांसलेशन रिक्वायर्ड नहीं है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप एनरोलमेंट के लिए जाते हैं तो वहाँ पर आपको यूनिवर्सिटी का एनरोलमेंट का कॉल रीड करना है और ये पता करना है कि क्या यूनिवर्सिटी को इटालियन ट्रांसलेशन रिक्वायर्ड है। हालांकि एम्बेसी ने इस चीज़ के लिए मना कर दिया है कि अगर आपकी डिग्री डॉक्यूमेंट या आपके जो प्रीवियस एजुकेशन के डॉक्यूमेंट हैं वो इंग्लिश में है तो English as an acceptable language आपको ट्रांसलेशन कराने का नीड नहीं है उसको इटालियन में। लेकिन फिर भी यूनिवर्सिटीज़ आपका रिक्वायर्ड रखती हैं। जैसे अगर हम तौर वर्गता की बात करें तो लास्ट ईयर तक तौर वर्गता में आपका जो डिग्री डॉक्यूमेंट है, लास्ट ईयर आपका प्रीवियस जो डिग्री डॉक्यूमेंट है या आपका ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट अगर आप Bachelors के लिए जा रहे हैं तो वो आपको इटालियन में उसका ट्रांसलेशन रिक्वायर्ड रहता है। हालांकि अभी अब जो नेक्स्ट इंटेक के कॉल ओपन होंगे एनरोलमेंट के, तब जाकर के आइडेंटिफाई होगा। मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि आपका जो तौर वर्गता है वो भी आपको इस चीज़ का रिलैक्सेशन दे दे। तो यहाँ पर आपको अकेडमिक डॉक्यूमेंट्स का ट्रांसलेशन नहीं कराना, बट येस जो स्कॉलरशिप के डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनका आपको ट्रांसलेशन कराना होता है, क्योंकि जब आप ईसे स्टेटमेंट बनवाते हैं, जब आप Italy में पहुंच जाते हैं और वहां पर अपना ईसे स्टेटमेंट बनाते बनवाते हैं स्कॉलरशिप के डॉक्यूमेंटेशन के लिए, तो वहां पर आपका, क्योंकि ईसे एक इटालियन डॉक्यूमेंट है, तो आपके जो भी इनकम डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप यहाँ प्रिपेयर कराते हैं स्कॉलरशिप के लिए, वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपके इटालियन लैंग्वेज में ट्रांसलेशन रिक्वायर्ड रखते हैं, तो वो आपको कंपलसरी ट्रांसलेट कराने होते हैं इटालियन लैंग्वेज में।
और ख़ासतौर से मैं आपको बता दूं कि स्पेसिफिकली आपके जो इटालियन मिनिस्ट्री की वेबसाइट है वहाँ पर आपका स्पेसिफिकली एम्बेसी की वेबसाइट पे सर्टेन ट्रांसलेटर्स की लिस्ट अवेलेबल है, तो आप कोशिश करिए कि आपको उन्हीं ट्रांसलेटर से ही वो डॉक्यूमेंट ट्रांसलेट कराना है क्योंकि वो ऑथराइज है। और आपका मोस्ट ऑफ द रीजन्स में वो जो स्कॉलरशिप डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो आपका यूजुअली जो आपकी इटालियन एम्बेसी रहती है उससे भी वो आपके लीगलाइज्ड होने चाहिए, वो लीगलाइज की रिक्वायरमेंट रहती है, तो वो भी आप करा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप भी अपनी फर्दर स्टडीज़ का प्लान कर रहे हैं यूरोप में, खासतौर से Italy, Germany, Malta, Latvia, Poland, तो अभी एप्लीकेशंस ओपन है कमिंग इनटेक के लिए, आप अपने एप्लीकेशन प्रोसेस कर सकते हैं। उसके लिए आपको अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, अकेडमिक डॉक्यूमेंट्स, अपना अपडेटेड सीवी वो हमारे साथ शेयर करना है application zero two at meridian dot O R G पे। साथ में अगर आपके किसी भी तरह के कोई भी डाउट्स हैं जो कि आपको उसका रिजॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है, तो आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं हमारे Toll-Free नंबर पे और हमारे वेबसाइट पे लाइव काउंसलिंग के लिए रिक्वेस्ट शेयर कर सकते हैं, so that you will be getting your resolution for each and every query with regards with Europe. Friends, ऐसे ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए। See you in the next video. Thank you.